एक बार की बात है, एलेक्स नाम का एक छात्र था जो स्कूल में संघर्ष कर रहा था। हर दिन अध्ययन करने, कक्षाओं में भाग लेने और प्रश्न पूछने के बावजूद एलेक्स को सामग्री समझ में नहीं आ रही थी। निराश और पराजित महसूस करते हुए एलेक्स ने अपनी क्षमताओं में विश्वास खोना शुरू कर दिया। वे स्कूल जाने से डरने लगे और छोड़ने का मन करने लगे। एक दिन इंटरनेट ब्राउज करते समय एलेक्स को एक सफल उद्यमी की प्रेरक कहानी मिली, जिसने स्कूल में भी संघर्ष किया था। उद्यमी ने समझाया कि जब वे सबसे अच्छे छात्र नहीं थे, तो उन्होंने सफल होने के लिए एक मजबूत कार्य नीति और दृढ़ संकल्प विकसित किया था। इस कहानी ने एलेक्स को आशा की एक किरण दी। उन्होंने महसूस किया कि भले ही स्कूल उनके लिए आसान नहीं था, फिर भी उनमें जीवन में सफल होने की क्षमता थी। नए सिरे से दृढ़ संकल्प के साथ एलेक्स ने एक नया तरीका आजमाने का फैसला किया। केवल अध्ययन पर ध्यान केंद्रित करने के बजाय एलेक्स ने उन्हें सीखने में मदद करने के लिए अतिरिक्त संसाधनों की तलाश शुरू कर दी। उन्होंने ट्यूशन सत्र में भाग लेना, शैक्षिकी वीडियो ऑनलाइन देखना और शिक्षकों और साथियों से सलाह लेना शुरू कर दिया। धीरे धीरे लेकिन निश्चित रूप से एलेक्स को अपने ग्रेड में सुधार दिखाई देने लगा। वे अपनी क्षमताओं में अधिक आत्मविश्वास महसूस करने लगे और एक बार फिर स्कूल जाने का आनंद लेने लगे। वर्षों बाद एलेक्स ने स्कूल में उनके संघर्षों को एक मूल्यवान सबक के रूप में देखा। उन्होंने महसूस किया कि जब चीजें असंभव लगती हैं, तब भी हमेशा आगे बढ़ने का एक रास्ता होता है। दृढ़ निश्चयी रहकर, संसाधनों की तलाश करते हुए और कभी हार न मानने के कारण एलेक्स अपनी चुनौतियों से उबरने और अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने में सक्षम था। और इसलिए इस कहानी को पढ़ने वाले किसी भी संघर्षरत छात्र के लिए जान लें कि आप में भी सफल होने की क्षमता है। कड़ी मेहनत, लगन और सकारात्मक सोच से कुछ भी संभव है। आगे बढ़ते रहो और अपने सपनों को कभी मत छोड़ो।